इसे कली काल कहा जाता था, क्योंकि लोग एक दूसरे के साथ भयानक चीज़ें करते थे। किस युग में आप हैं, तय करेगा कि आपका ईथर शरीर कितना है। लोग अभी भी यही कह रहे हैं कि ये कलयुग है कलयुग है, क्योंकि कृष्ण ने कहा था कि ये कलयुग है। लेकिन हम अगला कदम कैसे लेते हैं या अगली पीढ़ियाँ कैसे जीती हैं, इसे हम ही तय करते हैं। तो ये सारी बात चल रही है।
That uh,
कम से कम न्यूज़ चैनलों पर तो कि ये कलयुग है, कलयुग, क्योंकि कृष्ण ने कहा था कि ये कलयुग है।
this is Kali Yuga, Kali Yuga,
कब कहा था?
five
5124 साल पहले। तो तब से कली का संपूर्ण पहलू जो
the Kali, which lasts for
2592 साल तक चलता है, खत्म हो चुका है और द्वापर भी 2592 साल का है, जो कि 2082 के आसपास समाप्त हो जाएगा।
is also that will get
इसका मतलब है कि और अंठावन साल। अंठावन साल? लगभग 60 साल। अगर आप 60 साल और जीते हैं तो आप त्रेता युग देखेंगे। इसका मतलब यह नहीं है कि एक दिन अचानक ये त्रेता बन जाएगा। देखिए, जब हम सर्दी कहते हैं तो इसका मतलब यह नहीं है कि अचानक एक दिन सर्दी आ गई। आहिस्ता आती है। गर्मी, ऐसा नहीं है कि एक दिन अचानक गर्मी आ गई, यह धीरे धीरे होता है। तो जिसे आप युग कह रहे हैं, वो एक तरह से एक अधिक विशाल मौसम है। मौसमों का एक बड़ा दौर है। मौसमों में, सर्दियों में पेड़ एक तरह से होते हैं, जानवर एक तरह से होते हैं, वसंत में वो दूसरी तरह से होते हैं, गर्मियों में और अलग तरह से होते हैं। इसी तरह इस धरती पर जीवन इन अलग अलग युगों में अलग अलग तरह से होगा, क्योंकि ये मौसमों का एक सुपर सिस्टम है। तो कली वो समय है, दीर्घवृत्तीय चक्र के सबसे दूर के छोर पर होते हैं। उस वजह से इसे देखने के कई तरीके हैं। एक महत्वपूर्ण बात यह है कि देखिए, हमारे पास जो पाँच शरीर या शरीर की पाँच परतें हैं, विशेष रूप से इंसानों के संदर्भ में, भौतिक शरीर अन्नमय कोश है, मानसिक शरीर मनोमय कोश है, ऊर्जा शरीर प्राणमय कोश है और विज्ञानमय कोश या ईथरिक शरीर होता है।
Or the five layers
सवाल हमेशा यह होता है कि आपके पास कितना अन्नमय कोश है, या आपका अन्नमय कोश कितना प्रबल है, या आपका मनोमय कोश कितना प्रबल है, या आपका ईथर या विज्ञानमय कोश कितना प्रबल है, उसके मुताबिक यह काम करेगा।
how much or how dominant
तो ये मौसम एक तरह से इसे तय करते हैं। आप देख सकते हैं कि इन चार मौसमों में पूरे देश में यहाँ 11 डिग्री अक्षांश पर शायद आप इस पर इतना गौर ना कर पाएँ, लेकिन यह मौजूद है क्योंकि लोगों ने इस पर गौर किया है।
one can In eleven degrees, but only
इसलिए तमिलनाडु में मार्गली और माघ मौसम होता है।
and various other uh, across everybody
और आप जानते हैं, देश भर में कई दूसरे, हर कोई उस महीने को कम उत्साह वाला महीना जानता है और इसलिए तब लोग खुद को उन्नत करने के लिए चीजें करते हैं। लेकिन अगर आप समशीतोष्ण देशों में जाते हैं तो सर्दियों की स्थिति और वसंत की स्थिति के बीच काफी अंतर होता है, अभूतपूर्व अंतर।
and winter situation, spring
आप विश्वास नहीं कर पाएँगे कि आप उसी दुनिया में हैं।
believe you're
अगर आप सर्दियों में जाते हैं तो जैसे हर चीज, सब कुछ ऐसा लगता है जैसे दुनिया खत्म होने जा रही है।
like everything, world, spring comes, boom, back.
वसंत आता है तो बूम, हर चीज वापस खिल जाती है।
So, at least
तो कम से कम गोलार्ध के इस हिस्से में या गोलार्ध के उत्तरी हिस्से में यह ऐसा ही है।
hemisphere,
दक्षिणी गोलार्ध में यह उल्टा है, लेकिन वही चीजें होती हैं।
hemisphere. So similarly
तो इसी तरह सुपर साइकिल में भी वही चीजें होती हैं।
happens.
लेकिन मनुष्य के संदर्भ में आपका भौतिक शरीर प्रमुख है या मानसिक शरीर प्रमुख है, ऊर्जा शरीर प्रमुख है या ईथरिक शरीर प्रमुख है, ये उस पर निर्भर करता है जहाँ ये नियमित वार्षिक चक्र भी कुछ हद तक इन्हें तय करते हैं, लेकिन सुपर साइकिल बहुत कुछ तय करती है।
Beings, whether your physical body is dominant or body is dominant, energy where regular yearly cycles are also decides a lot
किस युग में आप हैं तय करेगा कि आपका ईथर शरीर कितना है।
you are. This does not
इसका मतलब यह नहीं है कि यह पूरी तरह से निर्णायक है। यह सब कुछ नहीं है, बस इसका प्रभाव होता है।
is not an absolute,
आप किसी भी युग में होकर शानदार हो सकते हैं और आप किसी भी युग में होकर एक झमेला हो सकते हैं।
You can be in any yoga and be you can be in any yoga and be this experience, uh, all
इस सब का ये अनुभव आपके अच्छे या बुरे होने का सवाल नहीं है, या आप लोग कहते फिरते हैं, देखिए,
you being good or bad or you being uh, people are going about saying, see the moment
जिस पल आप किसी चीज के बारे में पूर्वाग्रह रखते हैं तो कोई व्यक्ति पापी बन जाता है और कोई व्यक्ति संत बन जाता है।
about somebody becomes a saint.
यह कैसे होता है? आप कुछ मूल्य निर्धारित करते हैं, अगर कोई उस पर खरा नहीं उतर पाता तो वो पापी है, अगर कोई उस पर खरा उतरता है तो वो संत है।
If somebody somebody can live up to
लेकिन ये मूल्य अलग अलग जगहों में, युगों में, समय समय पर बदलते रहते हैं।
but these values geography to geography, age to
ये बदल रहे हैं, वो महत्वपूर्ण नहीं है।
that's not the important. The important
महत्वपूर्ण बात यह है कि हम समझते हैं कि जब हम यहां हैं तो हम जो हैं, हम अपने भीतर जो कर रहे हैं, हम उसका परिणाम हैं।
we are, we are what we are in ourselves. Now the question is what we are doing ourselves.
अब सवाल बस इतना है कि हम अपने भीतर जो कर रहे हैं वो जागरूकता में हो रहा है या बेहोशी में। अगर हम जागरूकता में कर रहे हैं तो परिणाम वैसा ही होगा जैसा हम चाहते हैं। अगर बेहोशी में कर रहे हैं तो परिणाम रैंडम या बेतरतीब होगा, और रैंडम परिणाम बहुत दर्दनाक हो सकता है, परेशानी भरा, कभी-कभी आपके लिए, ज्यादातर समय दूसरों के लिए।
If we are doing to you,
हेलो, अगर आप पागलों की तरह बर्ताव करने लगें तो आप बेशक परेशान होंगे, लेकिन आपको ज्यादा ध्यान मिल सकता है। लेकिन दूसरों को बहुत तकलीफ होती है, आपके आसपास के लोगों को।
तो ये पहलू सब कुछ तय नहीं करते, लेकिन ये एक आम प्रभाव है। तो कलयुग के दौरान जो 2000 से अधिक साल पहले खत्म हो चुका है, इसे कली काल कहा जाता था, क्योंकि लोग एक दूसरे के साथ भयानक चीजें करते थे। उसमें न केवल भयानक चीजें की गईं, उन्होंने इसे बड़े पैमाने पर किया। इसका मतलब यह नहीं है कि हमने द्वापर युग में भयानक चीजें नहीं की, हमने भी की, लेकिन फिर भी वो सामान्य नहीं है। कम से कम हम जानते हैं कि वो गलत है। यही बड़ा अंतर है। अगर आप कुछ भयानक कर रहे हैं तो कम से कम आप जानते हैं कि यह नहीं करना चाहिए। अगर आपको लगता है कि यह सही चीज है, तब यह अलग मामला है, क्योंकि फिर सुधार की कोई गुंजाइश ही नहीं है। वो दुनिया का तरीका बन जाएगा जो जैसा कि अतीत में था।
Way of uh, the world itself. It was in the past. Many, many
कई कई चीजें जो हमें मनुष्य के कर सकने के लिए असंभव लगती थीं, आमतौर पर अतीत में की गईं और उन्हें सही काम के रूप में स्वीकार किया गया।
human beings can do normally done in the past. So,
तो हमें इसका इंतजार नहीं करना है। देखिए, इसने इंतजार नहीं किया, अभी गर्मी नहीं आई है,
we don't have See, it didn't wait.
लेकिन ये हमें पहले से ही पसीना दे रही है। क्यों ना हम भी समय के एक कदम आगे रहें।
Hello?
तो इसलिए ये बहुत महत्वपूर्ण है।
Important. Whether previous
पिछली पीढ़ियों ने किसी चीज के लिए नींव रखी है या नहीं, वो तय करता है कि अगली पीढ़ी कितना निर्माण करेगी, है ना?
determines how
हम्म? ये घर के लिए लागू होता है, ये राष्ट्र के लिए लागू होता है, ये आपकी चेतना के लिए लागू होता है।
how much foundation
लोगों ने कितनी नींव बनाई है वो तय करेगा कि आने वाली पीढ़ियां कितना करेंगी।
built will determine do.
तो समय के लिहाज से हम यहां पर हैं। हो सकता है कि हम उस शानदार महल को न देख पाएं जो इसके ऊपर बनाया जाएगा, लेकिन कम से कम आपने नींव तो बनाई और शायद आपने एक काल्पनिक कमरा भी बनाया और उसका आनंद भी लिया, छोटा सा महल जिसकी हम कई तरह से शुरुआत कर रहे हैं।
There are a whole lot
बहुत सारे लोग प्रचार करते रहते हैं, जीवन दिन ब दिन बदतर होता जा रहा है, दिन ब दिन बदतर होता जा रहा है। लेकिन कृपया इस चीज पर गौर करें, 500 साल पहले लोग यहां कैसे रहते थे, आज हम कैसे रह रहे हैं। क्या हर चीज बेहतर नहीं है? हर, खास तौर पर महिलाएं, आपको जोर से हां कहना होगा, क्योंकि इस धरती पर महिलाओं के लिए जीवन कभी भी इतना अच्छा नहीं रहा है पूरी दुनिया में।
तो हम अगला कदम कैसे उठाते हैं? वो हमारे हाथ में है। हम इस तरह इसलिए हैं क्योंकि किसी ने कुछ बुनियाद बनाई है तो हम इस स्थान पर आए हैं।
Fundamental, so place
लेकिन हम अगला कदम कैसे बनाते हैं या अगली पीढ़ियाँ कैसे जीती हैं, यह हमारे द्वारा तय होता है।
or how the
तो ऐसे समय में, जब मैं कहता हूँ ऐसे समय में जब हम एक युग से दूसरे युग में जा रहे हैं,
so at a time like this, when we are, when the season is changing,
जब मौसम सर्दी से वसंत में बदल रहा हो, तो हमें खिलने के लिए तैयार रहना चाहिए।
Hello?
कई मायनों में हम जिस दौर में हैं वो बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि शायद मैं इसे नहीं देख पाऊँगा, मैं इसे नहीं देखूँगा, लेकिन आप में से कई युवा लोग इसे देखेंगे कि हम द्वापर युग से त्रेता युग में जा रहे हैं।